अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें।
जी प्यार से कहना धन निरंकार जी। साध संगत जी, आज सुबह ही जब इधर सिंगापुर में आगमन हुआ इधर, तो उसी समय से बस यही लगा हुआ था कि कब सत्संग का समय हो और आप सबके दर्शन हो पाएँ। And I am really happy to be here today, and because we are here all to celebrate humanity. And जिस तरह जो निरंकार प्रभु परमात्मा का यहाँ जिक्र हुआ, चाहे वो कितने ही अलग तरीके रहे हैं, चाहे वो कविताओं का रूप में हुआ, चाहे गीत भजन के रूप में, स्पीच के, या उससे पहले, पहले जो वो कल्चरली ये डांस फॉर्म्स में कर रहे थे, या ऑडियो विजुअल वीडियोस प्रेजेंटेशंस के द्वारा था। तो इस तरह इस रूप में आप सबके साथ यहाँ होकर दासी सच में बहुत ही आनंद फील कर रही थी कि किस तरह ये माहौल भी जो डेकोरम संगत का था वो इतने सबने मर्यादित रूप में सत्संग का आज आनंद लिया। और जैसे बताया महापुरुषों ने भी कि सिर्फ इधर लोकल संगत ही नहीं, आसपास के देशों से भी सब आप चल कर आए हैं इधर। तो दासी ज़्यादा समय ना लेते हुए आप सबके चरणों में बस एक ही बात रखेगी कि जिस तरह हमें बार-बार आज भी स्ट्रेस किया ये इम्पोर्टेंस ऑफ सत्संग में, और जिस तरह वो क्वेश्चन भी महापुरुषों ने पूछा कि क्या ज़रूरत है सत्संग की, वो हमारे अपने ही विश्वास को पक्का करने की है कि जैसे एक पुरातन बात जो बार-बार सत्संग में अक्सर दोहराते हैं सब कि जब कबीरदास जी को किसी ने यही बात की थी कि सत्संग जाना क्यों ज़रूरी है, तो वो एक कील को दीवार पे हथौड़े से मारते रहते थे, तो उससे उनके पास जो जिज्ञासा लेके गया था वो ये बात नहीं समझ पाया, और अंत में उनको साफ शब्दों में बताना पड़ा कि कैसे ये कील अगर दीवार पे एक हैमर बार एक बार करो तो बिल्कुल वो स्ट्रेंथ के साथ नहीं दीवार पे लग सकती। उसको अगर पक्का करना है, अगर उसके ऊपर कोई मजबूती भरी कोई ऑब्जेक्ट है कि कोई सीनरी या कुछ भी जो वेट बेयर कर ले वो कील, उसको सच्चे तरह अगर स्ट्रेंथ देनी है तो उसको बार-बार हैमर को उसके हेड पे मारना पड़ता है ताकि वो दीवार में अच्छी तरह गड़ जाए। उसी तरह जो सत्संग की महत्वता है वो यही है कि हम अपने जीवन में जो ये ह्यूमन वैल्यूज़ की बात करते हैं, जो इस ब्रह्म ज्ञान, परमात्मा, निरंकार, गॉड, अल्लाह, वाहेगुरु, जो भी नाम से हम बुलाएं, उसको अगर अपने पल पल में हमको विश्वास रखना है और अस्तित्व में और हमें डीपली इनग्रोस्ड होना है तो पल पल सिमरन करें और उस तरह करें कि कोई चाहे निर्धारित समय ना लेते हुए पल पल, जैसे हम अगर सांस ले रहे हैं तो हर सांस हम चाहे किसी से बात करते हुए भी ले रहे हैं, खाना खाते हुए भी ले रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, ये सांस हमारी चलती ही जा रही है। उसी तरह ये जो निरंकार से हमारी कनेक्शन है, ये सेवा सिमरन सत्संग रूप में ही होती है और वो भी पूरा दिन सिमरन के द्वारा हम कर सकते हैं और सत्संग रूप में भी जैसे आज आप इकट्ठा हुए हैं ऐसे ही आगे बढ़ चढ़ कर भी सत्संग को भी अपनी ज़िंदगी में आगे रखना है। और सेवा के समय भी चाहे वो हम एक फॉर्मल इस तरह के सत्संग के रूप में हैं तो भी हमारी सेवा है कि आके समय पर सत्संग आए, बैठे, ग्रहण करें और जीवन में अप्लाई करें जो सीखा है यहाँ, या फिर जो भी ड्यूटीज़ अलॉटेड है कि किसी की लंगर में, किसी की सेवा दल रूप में लाइनें चलाने के लिए, या जो भी पार्किंग में जिसकी भी जहाँ जहाँ है। उसके अलावा भी जब हम घर पे भी बैठे हैं तो भी हम वो मौका सेवा का इस तरह भी कर सकते हैं कि चाहे ऑफिस में हो, कोई कलीग से कुछ अगर उसको चाहिए, उसको कंफर्ट देने के लिए कुछ भी सेल्फलेसली अगर हम वो करते हैं, वो सेवा ही है। चाहे एज बेसिक इज़ वो अगर उसके चेहरे से आव भाव से लग रहा है कि उसको पानी और कॉफ़ी चाहिए तो उसके बोलने से पहले उसको अगर खुद ही दे दे तो वो भी निरंकार को हाजिर नाजिर मानते हुए अगर की गई है तो वो भी बहुत सेवा ही है। तो दासी और शब्दों का सहारा नहीं लेगी क्योंकि बहुत लेट पहले हो गया है, आप सबके घरों को आपने निकलना भी है, जहाँ सब गृहस्थ जीवन में जिम्मेवारियाँ भी हैं, परिवार भी है और कल भी आप सबका वर्किंग डे है, तो दासी और टाइम नहीं लेगी। आप सबका यहाँ धन्यवाद करेगी कि ना कि सिर्फ आप सब आए, पर जो आप जीवन में मुख्य रूप में जो इस ब्रह्म ज्ञान और निरंकार का सहारा लेते हुए ये पल आपने ये सत्संग में बिताए आज, तो उसकी दासी बहुत ही शुभकामनाएं देगी। और जो काफ़ी महापुरुष इधर आज आए हुए हैं ये जिज्ञासा लेके कि हम भी जिस तरह आज यहाँ सबके सिर्फ शब्दों में नहीं, वो वाइब में, वो फेस से भी पता लग रहा था कि जो शब्द बोले गए हैं सब सच्चे मन से उसको जी भी रहे हैं, सिर्फ शब्दों की तरह कहा नहीं गया, तो वो केवल और केवल इस ब्रह्म ज्ञान से ही होता है। तो जो भी जिज्ञासु हैं वो आज आए हैं तो इस मौके का फ़ायदा उठा लें और सत्संग के बाद ब्रह्म ज्ञान भी ज़रूर प्राप्त करके अपने घरों को जाए। सात संगत जी, धन्यवाद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें।